सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों मतलब कल तो यार मज़ा आगया यहाँ पर आप सभी ने मिलके टार्गेट कर दिया कम्प्लीट हमने तोड़ दिया रिकॉर्ड और आज कुछ रिकॉर्ड है वो तोड़ना है हमें यह 50,000 लाइक्स का कभी-कभी लगता है कि जादे हवा में बढ़ रहा हूँ पताने किस भरो से बुल देता हूँ लाइक्स में दोस्तों बाद में समझ में आता है कि हमारा है एक प्रोटाइप फोन को जो कि था डूजी का Mix 4 फोन दिखने में बड़ा कमाल है मतलब यहां पे सामने के तरफ सिर्फ और सिर्फ डिस्प्ले है यहां पे जो फिंगरेप्रिंट स्कैनर है वो भी फोन के स्क्रीन के अंदर चुपा है एक और स्लैडिंग मेकानिसम है जिसके ब दिखने में काफी कमाल लगता है अगर ऐसा फोन सामसंग या फिर एपल लेके आए लेकिन फिर तो डिजाइन मतलब वो हो जाएगा लेकिन किसी और तरीके से अगर हम अचीव कर पाए आप समझ लोगी पूरे के पूरे डिस्प्ले वाले स्मार्ट फोन को तो कितना कमाल हो तो अगला अपडेट निगल के आता है वो है भाईया यहाँ पे सामसंग की दरफ से और सामसंग ने अल्रेडी डेवलप करना स्टार्ट कर दिया है शायद एक्जिनोस 9H20 प्रोसेसर को इसके साथ दूस्तों सामसंग याँ पे 5G की चिप्स के उपर भी काम कर रहा है और य यहाँ पे क्या पता आपको सामसंग के नोट 9 में कुछ देखने को मिल जाए या फिर अगले साल S10 के साथ में सामसंग लेके आ सकता है 5G वाला फोन बात तो फिर कमाल होगी बस जी ओ लेके आ जाए साथ में 5G वाला नेटवर्क तो अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे बहुत ही कमाल के ऐसे इंप्लांट को लेके जो कि इंप्लांट किया जा सकता है सिर्फ एक इंजेक्शन या फिर किसी और तरीके जरी जिसके लिए आपको एक्चल कुछ सर्दरी के जोरत नहीं पड़ेगी और यहाँ पे ये 10.5 cm टिशू के आरपार भी पावर क सकता है डीटा को टर्स्मीट कर सकता है उसके बाद बॉडी में तरह तरह के काम में आप आएगा आप यहां से कुछ सिगनल्स भेज सकते हैं analyze कर सकते हैं, कुछ चीज़ों को आप शायद control कर सकते हैं, तो मतलब बहुत ही कमाल का बहुत ही छूटा सेंसर है, जिसको शायद हम आगे चलके implant कर पाएंगे bodies में, कुछ खास treatments के लिए तो सुनगल अपडेट निकल के आता है, वो यहाँ पे Facebook Messenger को लेके good news, अगर आप यूज करते हैं, Messenger को भईया करते हैं, चैटें तो यहाँ पे अभी यहाँ भेज़ पाएंगे HD वीडियो और साथ में support मिल गया 360 degree की photos का, अगर आप चाहते हैं भेजना अपने किछी दोस्त को, तो अभी आप भेज सकते हैं, Facebook Messenger के जरिये, लेकिन शायद WhatsApp कफी convenient होता है आप जड़ा के इस्तिमाल करते हैं, मुझे बताना जरूर नीचे comments में, तो सुन अगला अपडीट निकलता है, वो है, यहाँ पे Canon की तरफ से हो और यह बहुत ही कमाल का sensor, यहाँ पे Canon unveil के है, जो की है 2.2 megapixel का, लेकिन इसकी खास बात यह है कि यह बिलकुल घने, घुप अंधेरे में भी slow motion videos को record कर सकता है, 100 fps तक, मतलब यार, यह एक बहुत ही कमाल की बात है, बिकॉस होता यह है, कि जब भी आप record करते हैं, slow motion videos, उसने आपको shutter speed बहुत ज़्यादा होती है, इसका मतलब यह कि आपको चाही होती है, bright light वरना आपको recording जो मिलेगी, वो बहुत ही खराब मिलेगी लेकिन यह बिलकुल अंधरे के इंदर भी slow motion videos को record कर सकता है, तो एक अलगी टाइप का sensor है, 2.2 megapixel का खास तोर से बनाय हुआ slow motion videos के लिए, तो अगला update निकल के आता है, वो है Nokia के India event को लेके, यहाँ पर भीया Nokia ने इंडिया में launch किया अपना the new Nokia 6, Nokia 7 Plus और Nokia 8 Sirocco, यहाँ पर जो phones है, वो काफी कमाल है, लेकिन जो pricing है, वो ज्यादा है Nokia 6 की भी थोड़ी सी ज्यादा है, Nokia Nokia 7 की भी थोड़ी सी ज्यादा है और Nokia 8 Sirocco की तो खैर काफी ज्यादा है, हाला कि दोस्तों यह एक premium device है, लेकिन फिर भी 50,000 रुपे के इंदर Nokia ने launch किया, अपना Nokia 8 Sirocco और Nokia 1 तो पहले ही आ गया था, तो basically जो इस साल Nokia ने launch किया था, एंडिलो C में उसमें 81, 10, 4G को छोड़के बाकि सभी phones इंडिया में लेके आ चुका है देखते हैं कि market में कैसा perform करते है और मैं वीडियोज बनाई चुका हूँ 7 Plus और Nokia 6 के लिए, आप जाके देख लिए जो बताए हुँज आपको क्या है ओपिनियन Nokia के इन phones को लेके दोसरों अगला update निकल के आता है वो है ATL के एक नए पोस्टपेड प्लान को लेके जहांपे ATL लाँच कर दिया है एंडिया में 649 रुपीज का पोस्टपेड प्लान आपको देता है भयाई, 50 GB का data calling आपको मिलती है unlimited local or STD में और अगर आपका data बच जाए तो यह हो जाएगा carry over अगले महीने के लिए तो काफी कमाल plan है लेकिन आप मुझे बताओ कि क्या आप जाना किसमें comfortable हो prepaid में या फिर postpaid में क्योंकि जब से prepaid में सब कुछ unlimited हो गया है यहाँ पे facebook के लिए और facebook अपने user से पूछने वाला है पूछना शुरू कर चुका है in fact कि मैं यह user सी बताए facebook को दे के feedback कि क्या वो जो facebook है वो दुनिया के लिए सही है या नहीं है मतलब facebook दुनिया के लिए good है के bad है आप बता दो facebook को यहाँ पे शायद आपको आ सकता है सर्वे आपने किसी timeline के अंदर facebook आपसे सवाल पूछ सकता है तो मतलब facebook की जनता से उपनीर मांग रहा है यहाँ पे बहुत सारे बड़े बड़े आरोप लग रहे है और बात भी खेर काफी serious है तो ऐसे में लोगों का कितना भोलो साब बना हुए facebook को भी देखते है कि facebook को क्या feedback मिलता है अपने इस poll को लेके दूसरो अगला update निकलता है वो है यार एक ऐसे drone को लेके जो या drone सोचा था कि घर गर जाएगा, सबान पहुचाएगा delivery कर देगा items की लेकिन अपनी flight ली पहली टकरा गया दिवार में हो गया crash और यह जो drone की price थी वो थी 20,000 डॉलर सिर्फ 13,000 रुपे के असपास तो यहाँ पर अभी दोस्ते हमको बताता है कि शायद अभी और थोड़ा time बाकी है ऐसे drones के लिए जहाँ पर यह घर घर जा पाए सबान को पहुचा पाएं कर पाएं deliveries फिल्हाल जिले तो खेयर यह flight में थोड़ा सा crash हो गया अगला update निकल गयाता है वो है Hyperloop को लेकि और यहाँ पर यार Hyperloop को मालूम है कि यह एक ऐसा concept है जहाँ पर हम बात करते हैं बहुत ही तेजी से हम करेंगे travel जमीन पे तो यहाँ पर अभी हो क्या गया है थोड़ा सा competition टाइट हो गया विकाज यहाँ पर नए-ने start-ups आ गये है जिसका भी concept कुछ ऐसा ही है तो अभी अलगलग companies जो जो चाहती है अपने तरीके से कि कैसे वो achieve कर पाए Hyperloop की speeds को और कैसे वो उसी concept को implement कर पाए तो देखते हैं कि actual में पहला ऐसा running concept को दुनिया में कहां देखने को बिलता है प्लान एक है कि दुबई से अबुदाबी के बीच में उसके लाबा प्लान है मुंबई से पूने के बीच में फोन आप देख सकते हो फिलाल के लिए शायद दीचे की तरफ तो micro USB port ही है इसके अलावा यहाँ पे auto brightness sensor भी देखने को तो नहीं मिल रहा है layout में dual cameras आपको दिखने है clear screen दिखता है standard 16.9 वाला तो Samsung यार क्या करता है अपने mid range phones के साथ में मालूम नहीं देखते हैं कि ये phone इंडिया में कब कहा कैसे किस price पे launch होता है तो अगला update निकलता है वो है एक बहुत बहुत ज्यादा sad news को लेके आज दोस्तों हुआ कुछ ऐसा कि YouTube headquarters में एक lady घुसी उन्होंने भईया कि यहाँ पे अंदा दुन फायरिंग जहाँ पे कुछ employees घायल हुए और बाद में खुद को shoot कर लिया नाम था यहाँ पे दोस्तों नासिम अखदम हुआ यह इसलिए बाद में जब पता लगाया गया कि उनकी एक website थी जहां पे वो post कर रही थी बाते YouTube के अगेंस्ट की YouTube जो है वो हमारी वीडियोज पे अड नहीं दे रहा है पैसा नहीं दे रहा है वीडियोज रिमूव कर रहा है एज डेस्टिक्ट हो रही है पता नहीं क्या क्या चीज़ें लेकिन इसका मतलब ये कहां से हो गया कि आप आफिस में घुसके और फैरिंग करोगे लोगों हैल करोगे अंद दूर फैरिंग करोगे और बाद में खुद की जान भी ले ली तो पता नहीं क्या सोच है लोगों की कैसे चीज़ काम करती है बहुत ही एक शरम की बात है और इसको देख्के दुख भी होता है आप दूस्तों बताःे कि आपकी इसके बारे में क्या राए है कि विडियोस पर आड नहीं आये व्यू जाला यES नहीं आये कमाई नहीं हुई तो क्या फैरिंग करना जायज है दूर से अपना हाथ-ाथ कुछ-कुछ गुमाना है, काम हो जाएगा और यहाँ पे curved iPhone screens की भी बात हो रही है कहीं आपको iPhone का edge वाला variant तो देखने को नहीं मिलेगा देखते हैं कि आप Apple क्या लेके आता है अपने कुछ नई iPhones के साथ में और क्या पता कुछ touch test gestures वगरे को भी invent कर पाए दूसरों अगला update नहीं कर लिए आता है, वो है Jio Payments Bank को लेकर भाईया, ATL Payments, Paytm Payments के बाद में Jio Payments Bank नाम की चीज़ भी आप कुछ आदेखने को मिल सकती है Approval मिल गया है RBI से और इसके बाद में शायद अभी आप इसको यूज कर पाएंगे आने वाले दिनों में मज़ा था भाई जब आपको अपने अधार गाड को लिंक करना पड़ जाए सभी bank accounts के साथ में फिर चाह वो payment वाला हो चैफिर हो वह या normal account तो यहां पर यह है चीज जीओ पेमेंट्स बैंक को लेके आपको कितना इंटरस्ट है बता भी दो नीचे कोमेंट्स में दोस्तों फ्राव वीडियो में इतना ही देखिलें आपको बहुत बहुत धन्यवाद अगर अपने इस वीडियो लागे शेयर नहीं किया तो लाइक विडियो शेयर भी करतेजिए और चैनल सब्सक्राब को लिए मत भूला क्योंकि मैं फ्रूज जाना है इसी वीडियो लेके आता रहता हूं फ्लाल के लिए दोस्तों जैहन्त बंदे मात्रम